एक मंदिर में भगवान श्री कृष्ण ने ऐसा चमतकार किया कि जिसने भी सुना वो उपर से नीचे तक काँप गया जब पंद्रवी शताबदी में भक्त कंकादास एक दिन भगवान श्री कृष्ण के इस मंदिर में दर्शन करने के लिए पहुचे तो वहां के पुजारियों ने इनके लोग काश्च के होने की वज़े से इनको मंदिर के अंदर प्रवेश करने नहीं दिया कंकादास बहुत परिशान हो गये और मंदिर के पीछे वाले हिस्से में जाकर बैट गये कुछी समय बाद मंदिर के अंदर से जोरो की अवाज आने लगी लोग भागतीव गर्व ग्रह में पहुचे तो पाये कि कृष्ण जी की मूर्ती पीछे की तरफ घूमने लगी है मूर्ती 180 डिग्री पूरी पीछे मूर गई और पीछे की दिवार अपने आप तूट गई भक्त कंकादास जो मंदिर के पीछे के तरह बैठे हुए थे उन्हें भगवान श्रेकृष्ण की मूर्ती ने शाक्षार दर्शन दे दिये आज भी जब आप इस मंदिर में देखेंगे तो वो जो दिवार का टूटा हुआ हिसा है ना उसे खिलकी का रूप दे दिया गया है कंकादास के लिए हुए इस चमतकार की वजह से इस मंदिर का नाम कंका किंडी पढ़ गया है आज इस मंदिर में हर एक व्यक्ति प्रवेश कर सकता है चाहे वो किसी भी जाती या किसी भी समुदाय का हो कभी मौका मिले तो आप भी ज़रूर विजिट करें कमेंट बॉक्स में जैस रोकिशन लेके इस वीडियो को जादा जादा शेयर करें